So welcome back to the channel guys, this is Shubham Bajpayee. MP police constable में आपके शरीर का वजन कितना होना चाहिए, इस पर हम वीडियो लेकर आ गए हैं। वजन को लेकर मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक के रूल बुक में वैसे तो कुछ नहीं लिखा गया है। मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2018 में मेडिकल में जो है वजन चेक नहीं हुआ था और मध्य प्रदेश पुलिस आरक्षक के मेडिकल में जो है वजन को लेकर कोई प्रावधान अभी तक नहीं दिया गया है। आप रूल बुक को पूरा देख सकते हैं और अगर किसी व्यक्ति का वजन कराया भी जाएगा तो उसे री मेडिकल में जो है मेंटेन करके आने के लिए बोला जाता है कि आप भाई वजन बढ़ा के आओ। वजन को ऊंचाई के अनुसार होना चाहिए, यह एक आदर्श पैमाना है फिटनेस का, लेकिन किसी का वज़न इतना भी नहीं है कि कोई दिक्कत ही नहीं है। महिलाओं के लिए आदर्श वजन की हम बात करते हैं तो 18 से 22 साल अगर आपकी उम्र है, आ, मतलब हाइट अगर आपकी 155 सेंटीमीटर की हम बात करते हैं और 18 से 22 साल अगर आपकी उम्र है तो ये सैंतालीस दशमलव पाँच अड़तालीस के जी तक वजन चल जाएगा। तैंतालीस तेईस साल से सत्ताईस साल की उम्र के बीच की लड़कियों के लिए 40 से उनचास के जी तक वेट चल जाएगा। 28 साल से 32 साल की महिलाओं के लिए इकतालीस दशमलव पाँच से लेकर 50 के जी तक वेट चल जाएगा। तैंतीस साल से लेकर सैंतीस साल की महिलाओं के लिए तैंतालीस से बावन के जी तक वेट चल जाएगा। पुरुषों के लिए आदर्श वजन की हम बात करें तो अगर हाइट 168 सेंटीमीटर रखी जाए तो 18 से 22 साल के लिए जो है 45 से 55 केजी होना चाहिए। 23 से 27 साल वालों के लिए सैंतालीस से सत्तावन के जी होना चाहिए। 28 से 32 साल वालों के लिए अड़तालीस दशमलव पाँच से उनसठ दशमलव पाँच के जी होना चाहिए और तैंतीस साल से सैंतीस साल के बीच वालों के लिए 50 से 60 के जी तक हो सकता है। ये एक आदर्श पैमाना है। अब कई लोगों के मन में एक डाउट आएगा कि सर मैं तो ओवर वेट हूँ, सर मैं तो अंडर वेट हूँ। तो जो मैंने शुरू में पॉइंट बताए हैं कि मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का जब मेडिकल होता है, फिजिकल में तो वजन चेक होता नहीं है। फिजिकल में मात्र मात्र तीन इवेंट होते हैं जिसमें रनिंग, लॉन्ग जंप और शॉर्ट पुट होता है। ना आपकी हाइट ली जाएगी, ना आपकी चेस्ट ली जाएगी, ना ही और किसी प्रकार की चीज़ों को चेक किया जाएगा और ना ही वहाँ पे आपका वेट चेक किया जाएगा। केवल दौड़ाया जाएगा, लॉन्ग जंप कराई जाएगी और शॉर्ट पुट कराया जाएगा। तो और रही बात वजन की, तो वजन को लेकर रूल बुक में कुछ भी मेंशन नहीं है, वहाँ पे कुछ भी नहीं बोला गया। आप पूरा रूल बुक देख सकते हैं, उसमें वेट को लेकर कुछ नहीं बोला गया है। ठीक है, पूरी रूल बुक आप देख लीजिएगा। और ये अभी से नहीं, मैं मैं 2016-17 से ही देख रहा हूँ, भर्ती का जो अपना रूल बुक होता है उसमें जो है वेट को लेकर कुछ नहीं बोला जाता है और मेडिकल में भी जो है वेट चेक नहीं किया जाता है। मेरे समय में तो वेट चेक नहीं किया गया था, अब बाद में इस बार होने लगे तो बात अलग है, लेकिन वेट चेक नहीं किया जाता है। प्लस और वेट का कोई प्रावधान नहीं है, वेट को लेकर बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है आपको। अगर आप ओवर वेट हैं, अंडर वेट हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। बस आपका जो जो पैमाने दिए गए हैं रूल बुक में वो जो है कंप्लीट करना चाहिए। वेट अब देखो, सिंपल सा फंडा ये है कि किसी को मेडिकल में अगर वेट के लिए बाहर किया जाता है तो अगर वो ओवर वेट है तो वो अपना वज़न कम करके आ जाएगा रीमेडिकल तक, और अगर कोई अंडर वेट है तो वो अपना वज़न बढ़ा के आ जाएगा। तो ले दे के उसको अंदर होना ही है, भर्ती होना ही है, वज़न के कारण वो बाहर अंदर नहीं हो सकता है। तो ये कोई ठोस कारण नहीं है। तो जिनके मन में भी डाउट हो और जो भी ये सोच रहे हो कि यार वज़न का भी कोई प्रावधान होता है, तो उनके डाउट को मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मध्य प्रदेश पुलिस में भर्ती होने के लिए वेट का जो है कोई प्रावधान नहीं है। मध्य प्रदेश के मेडिकल में वज़न के कारण कोई बाहर नहीं होता है, इसलिए वज़न को लेकर चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। प्लस हाँ, running, long jump, shot put बस ही होगा फिजिकल में। और आपके शरीर के जो भी हैं, अब आप चाहे आई टेस्ट हो, चाहे चेस्ट मेज़रमेंट हो, चाहे नॉकनी चेक हो, चाहे आपका फ्लैट फिट चेक हो, हाइट चेक हो, और ये सारी चीज़ें जो चेक होती हैं, ये सारा मेडिकल के समय पे होता है। आपका एक शासकीय अस्पताल में जब मेडिकल होता है, फिजिकल के टाइम पे ओनली थ्री इवेंट्स होने हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है। बहुत सारे बच्चे कमेंट में पूछ रहे थे कि सर ये चेस्ट मेजरमेंट वगैरह जो है फिजिकल के टाइम होगा, नहीं तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये सारे इवेंट्स जो हैं, आ, ये जो है मेडिकल के हैं, फिजिकल के नहीं हैं। फिजिकल में ओनली तीन विधाएँ होंगी जिनमें आपका शारीरिक परीक्षण होगा। शारीरिक परीक्षण से अर्थात कोई मेडिकल टेस्ट नहीं है, यहाँ पे आपका रनिंग का है, लॉन्ग जंप का है और शॉर्ट पुट का है। फिर जब आप फाइनल मेरिट लिस्ट में आ जाओगे, उसके बाद जब आपको किसी यूनिट या यूनिट अर्थात ज़िला में पोस्टिंग मिल जाएगी, तो उसके उसी ज़िला के शासकीय अस्पताल में जो है आपका मेडिकल होता है और मेडिकल में ये सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन हाँ, वज़न को लेकर चिंता मत करना, क्योंकि वज़न को लेकर कोई प्रावधान नहीं है। हाँ, एक फिट वज़न होना चाहिए कि जितनी हाइट और जितनी उम्र है उसके हिसाब से वज़न उतना हो तो बस ठीक है, बाकी टेंशन लेने वाली कोई बात है नहीं इस वेट को लेकर, ठीक है। तो वीडियो की जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब जरूर करना। और आप कमेंट करके बताओ कि आपको किस किस टॉपिक पर और जानकारी चाहिए, हम आपके लिए उस टॉपिक पर वीडियो लेकर आएंगे। और जब जब कोई भी अपडेट आएगी उसकी जानकारी भी सबसे पहले हम अपने चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाएंगे। मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।